हम चार बहनें थी। हमारा एक ही भाई था जो बहुत मन्नतों और मुरादों के बाद पैदा हुआ था। माँ बाप ने उसका नाम चिराग रखा। अब तो यूँ लगता था कि वह सिर्फ चिराग के लिए ही जीते थे। बेटे की पैदाइश के बाद तो जैसे वह इसमें खो से गए थे और हर किसी को बेटे के मुकाबले में कमतर जानने लगे थे। माँ और दादी अक्सर उनको समझाती थी कि ऐसा मत करो, बेटे और बेटियाँ सभी माँ बाप के लिए एक जैसे मीठे फल होते हैं। एक की चाहत में दूसरे की बेकदरी मत किया करो। मगर यह बात कभी पापा की समझ में नहीं आई। खैर, वक्त गुजरता रहा और वक्त के साथ साथ हम सब भी बड़े होते गए। हम दादाजी के साथ रहते थे और हमारा छोटा सा शहर जो गांव की तरह ही था, जहां ज़्यादा रोजगार भी नहीं था। पापा मजदूरी करते थे। जब तक हम छोटे थे तो गुजारा हो रहा था, लेकिन फिर उनकी तनख्वाह में गुजारा होना मुश्किल हो गया। तभी एक दिन उन्होंने मजदूरी को अलविदा कह दिया और एक दोस्त के कहने पर दूसरे मुल्क जाकर कमाने की सोचने लगे। मेरे पापा का वह दोस्त उन दिनों दुबई में था और वहाँ पर खूब कमा रहा था। गांव वाले उसको सोनू कहते थे। उसने पापा के दुबई जाने में मदद की थी और फिर मेरे पापा को भी गैर मुल्क में जाकर अपनी किस्मत आजमाने का मौका मिल गया था। पापा को सोनू की मदद से अच्छी नौकरी मिल गई और फिर हमारे दिन भी फिर गए। वह दुबई से काफ़ी रकम दादाजी को भेजने लगे। चंद महीनों तक तो दादाजी ने पापा की कमाई में से मम्मी को ज़रूरत के अनुसार खर्चा दे दिया, लेकिन फिर उन्होंने यह सिलसिला बंद कर दिया। कहते थे कि मेरा बेटा परदेश में मेहनत कर रहा है, इस कमाई को यूं ही नहीं उड़ा देना चाहिए, बल्कि जमा करना चाहिए। हम दादा और दादी जी के किचन से खाते थे और वो बहुत ही थोड़ी सी रकम मम्मी को देते थे। पापा का भेजा हुआ बाकी रुपया दादाजी अपने दूसरे बेटे के हवाले कर देते थे कि इस रुपये को बैंक में जमा करके आओ। महेश चाचा ने अपने नाम पर ही बैंक अकाउंट खुलवाया था, इसलिए वह पापा की भी कमाई को अपने ही अकाउंट में डालते थे। काफ़ी अरसा यूं ही सिलसिला चलता रहा। मम्मी को खबर न थी कि उनके पति की कमाई कितनी है और किधर जा रही है और कौन कितने खर्च कर रहा है। वह तो बस दम साधे रोटी और सब्जी पर ही गुजारा कर रही थी। हमको ज़िंदगी के वो ऐश हासिल नहीं हो सकी जिनके हम ख्वाब देखा करते थे। उधर पापा दुबई में दिन रात मेहनत करके अपनी कमाई दादाजी को भिजवाते रहे और हमारे तीन चाचा इस रकम को पानी की तरह बहाते रहे। तीन साल बाद पापा छुट्टी पर आए तो हालात का जायजा लिया तो पता चला कि दादाजी और भाइयों ने उनका भेजा हुआ रुपया खुद पर खर्च कर दिया है। यह जानकर पापा को बहुत गुस्सा आया, मगर क्या कर सकते थे। एक तरफ बाप था तो दूसरी तरफ छोटे भाई। फिर पापा ने बिना झगड़े ही हमारे लिए एक छोटा सा मकान खरीदा और हमको उसमें शिफ्ट कर दिया ताकि हम अपना किचन अलग रख सकें और हम भी अच्छा खा पी सकें और खर्चा भी मामा जी को भिजवाने लगे ताकि मम्मी को हर महीने ज़रूरत की रकम मिलती रहे। यह मकान ददीहाल से कुछ दूर एक नए मोहल्ले में मिला था।
लेकिन यहाँ पर हम अपनों से दूर थे। उन दिनों मेरा भाई सातवीं कक्षा में पढ़ता था और पापा उसकी पढ़ाई और भविष्य की खातिर ज़्यादा से ज़्यादा कमाने की फ़िक्र में लगे थे। उसी मोहल्ले में बंटी नाम के एक शख्स का घर था। वह खुद तो शरीफ आदमी था, मगर उसका बेटा आर्यन एकदम निकम्मा और आवारा लड़का था। उसने आठवीं के बाद स्कूल छोड़ दिया था और बुरे लड़कों से दोस्ती कर ली थी। मेरा भाई उस मोहल्ले में नया था और उसको यहाँ के हालात का कुछ भी नहीं पता था। वह सीधा साधा और भला मानस था, जबकि आर्यन एक शातिर शिकारी बन चुका था। वह अपने से कम उम्र के लड़कों के साथ दोस्ती करता और उनको बुराई की तरफ़ खींचने के चक्कर में रहता था। न जाने कैसे उसने मेरे भाई से दोस्ती कर ली थी। शुरू में तो मेरे भाई ने आर्यन की नीयत को न पहचाना था। आर्यन जब भी उसको चौक में रोक कर बात करने लगता तो चिराग उसके साथ खुशी से हाथ मिलाता और बातचीत करता। मोहल्ले के दूसरे अच्छे लड़कों ने भाई को मना किया था कि इस बदमाश से दूर रहो और अगर यह तुमको रोके तो रुक कर बात का जवाब देने की बजाय किनारा कर लो। चिराग ने ऐसा ही किया। आर्यन मगर बाज न आया। जब चिराग घर से बाहर निकला, वह उसको बुलाता, उसे तंग करता और उसका पीछा करता। बस फिर उसने मेरे भाई का घर से बाहर निकलना दूभर कर दिया था। यहाँ तक कि जब वह स्कूल जाता तो उसका पीछा करता और छुट्टी के वक्त उसको रास्ते में रोक कर उससे बातें करने की कोशिश करता। उसके इस व्यवहार से चिराग बेहद परेशान रहने लगा। अब वह स्कूल जाने से भी डरने लगा था और घर से बाहर निकलने से भी इनकार कर देता था। तो मम्मी परेशान हो गई और एक रोज वह आर्यन के घर गई। उसकी माँ को सूरत हाल बताकर और कहा कि तुम अपने बेटे को समझाओ, वरना बात मर्दों में गई तो झगड़ा हो जाएगा। आर्यन की माँ ने कहा कि मैं उसको समझा दूँगी, तुम बात को मत बढ़ाना। उस औरत के इत्मीनान से दिलाने पर मेरा भाई फिर से स्कूल जाने लगा। कुछ दिनों तक आर्यन ना चिराग के पीछे आता और ना ही उसने उसको रास्ते रोक कर तंग किया। उसका उसने यह हल निकाला कि मोहल्ले के एक लड़के अमित को, जो उसकी क्लास में पढ़ता था, अपना दोस्त बना लिया और अब वह अकेला जाने के बजाय अमित के साथ साथ स्कूल जाने लगा। दोनों अच्छे दोस्त नहीं बल्कि भाई बन गए थे। अमित अच्छा लड़का था और शरीफ फैमिली से था। उसकी माँ भी हमारे घर आने जाने लगी। मेरे भाई के साथ भाईचारा इस कदर बढ़ा कि वह हमारे घर में आने जाने लगा और हम बहनें भी उसको भाई कहकर बुलाने लगी। खास तौर पर मैं अमित को चिराग की वजह से ज़्यादा अहमियत देने लगी और सगे भाई जैसा समझने लगी कि वह आर्यन से उसकी हिफाजत करता था। यह इतवार का दिन था और स्कूल की छुट्टी थी। सुबह को हम जरा देर से उठे। मम्मी की तबीयत ठीक ना थी तो चिराग को उन्होंने नाश्ते के पैसे दे दिए और वो मुँह धोकर सुबह नौ बजे के करीब चौक की तरफ़ गया। सामने ही छोले वाले की दुकान थी। जब उसने चौक को पार किया तो उसको पीछे से आर्यन ने आवाज़ दी, चिराग, सुनो मेरी बात सुनो। भाई ने जब पीछे मुड़कर देखा तो वह मोटरसाइकिल थामे खड़ा नज़र आया। चिराग उसके साथ बातचीत नहीं करना चाहता था, इसलिए तेज तेज कदमों से चलने लगा। उसको तेज कदमों से चलते देखकर आर्यन ने दोबारा कहा, चिराग ठहर जाओ, मेरी बात सुनो। भाई नहीं रुका और वह तकरीबन दौड़ने लगा, जिस पर वह बदमाश मोटरसाइकिल पर बैठकर उसके पीछे आया। बाइक की आवाज़ से चिराग और भी ज़्यादा खौफजदा हो गया और और तेज दौड़ने लगा। तभी उस लड़के ने भी अपनी बाइक को फुल स्पीड में दे दी।
यूं बाइक चिराग की कमर से जा लगी और वह उछलकर बढ़ई की दुकान की आरामशीन पर जा गिरा और आरा उसके जिस्म के आर पार हो गया और उसी लम्हा मेरे मासूम भाई की मौत हो गई। बढ़ई ने कुछ देर पहले ही दुकान खोली थी और वो अभी मशीन चालू करके लकड़ियाँ इकट्ठी कर रहा था। आर्यन तो वहां से भाग गया। बढ़ई ने हमारे घर आकर खबर दी तो हमारे घर में कोहराम बरपा गया। मम्मी ने एक पड़ोसी के जरिए मामा जी को खबर कराई। हमारा तो एक ही भाई था, मेरे माँ बाप के घर का वही चिराग बुझ गया। उनकी दुनिया अंधेरी हो गई। पापा खबर मिलने पर घर आ गए, मगर जाने वाला तो जा चुका था। जिस तरह हमको अपने इकलौते भाई की अचानक मौत का सदमा था, उसका साथी अमित भी गम से निढाल था। मम्मी उसको बुलाकर गले लगाती और रोती, हमको भी उसे देखकर चिराग की याद आती और अमित से बातें करके सुकून मिलता। मेरे माँ बाप की ऐसी हालत थी कि जैसे उनके जिस्म से किसी ने पूरा खून निचोड़ लिया हो। चिराग के बाद वह ना जीते थे और ना ही मरते थे। पापा को अपनी उम्मीदों के चिराग के बुझ जाने से जिंदगी से मुंह फेर बैठे थे। ईश्वर ऐसी आजमाइश में किसी को ना डाले। मेरे माँ बाप की जिंदगी में औलाद को खो देने से एक बहुत बड़ा बदलाव आ गया था। मैं भी जब चिराग जितने किसी लड़के को देखती तो उसको बिना सोचे समझे भाई पुकारने लगती। बेटे की अचानक मौत ने पापा की कमर तोड़ डाली थी। वह इतने गमगीन हुए कि दोबारा दुबई ना गए। उनमें काम करने की हिम्मत नहीं रही। कुछ ही अरसे बाद हम पैसे की मुश्किलात का शिकार हो गए। मकान बेचकर किराए का मकान ले लिया। पापा ने अपना घर पर ही काम शुरू किया, मगर कामयाबी नहीं मिली। टूटे हुए दिल के साथ जो काम शुरू करते वह ठप हो जाता। औलाद में सिर्फ लड़कियां थी, उनके बारे में भी सोचना था। दीदी ने चाहा कि नौकरी करे। मामा जी को पता चला तो वह आड़े आ गए और मेरी बहन का रिश्ता अपने दोस्त के बेटे के लिए ले लिया। इधर चाची जी ने भी उनकी देखा देखी मेरा रिश्ता अपने किसी दूर पार के रिश्तेदार के लिए मांग लिया था, मगर मुझे भी वो लड़का बिल्कुल पसंद नहीं आया। लेकिन दादाजी ने दबाव डालकर मेरा रिश्ता उस लड़के यानी दीपक से करा दिया। यूं पापा के कंधों से दो बेटियों का बोझ हल्का हो गया। एक रोज मैं मम्मी के साथ किसी रिश्तेदार के घर शादी के फंक्शन में गई तो उनके बेटे राहुल को देखकर खुश हुई, क्योंकि वह मेरे भाई चिराग से बहुत ज़्यादा मिलता जुलता था। मुझे लगा जैसे मेरा स्वर्गवासी भाई मेरे सामने हो। खुद पर काबू नहीं रहा, जी चाहा कि उससे बात करूं तो मैंने ही पहल कर दी और उसे नमस्कार किया। उसने भी खुश दिली से जवाब दिया तो मैंने उसको अपना भाई बना लिया। क्योंकि उनका घर दूर था, मैं उससे मिलने नहीं जा सकती थी, इसलिए उसे खत लिखने लगी। खत में मैं भाई राहुल लिखकर ही शुरू किया करती थी, लेकिन उसने बाद में मुझसे फ़ोन पर उल्टी सीधी बातें शुरू कर दी तो मैंने उससे वास्ता मतलब ख़त्म कर लिया और अपने अमित भाई को यह बात बता दी। उसने राहुल को खूब भला बुरा कहा और धमकी दी कि वह आइंदा मुझे फ़ोन ना करे।
यूँ राहुल से मुझे छुटकारा मिल गया। उस वाक्य के बाद से मेरे मुंह बोले भाई अमित के दिल में भी मेरे लिए मोहब्बत के जज्बात पैदा हो गए। मैं नहीं जानती थी, लेकिन जब मेरी मंगनी दीपक से होने लगी तो वह परेशान और उदास हो गया और हमारे घर आना छोड़ दिया। उसने अपनी माँ से कहा कि आप चिराग की माँ से मेरे लिए रिश्ता मांगे, वरना मैं उम्र भर किसी और से शादी नहीं करूँगा। उसकी माँ ने मम्मी को यह बात बताई, तब मुझे पता चला कि वह मुझको बहन की तरह नहीं समझता था। मैंने उससे बात करनी बिल्कुल बंद कर दी और अपने जज्बात जो एक बहन के अपने भाई के लिए थे उनको मसल दिया। अब मैं खामोश रहने लगी। इन सब बातों का असर यह हुआ कि मैं बीमार हो गई। मुझे तो बस यही गम रहता था कि इस दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जिसको मैं भाई कहकर पुकार सकूं। वह वक्त भी आ गया जब मेरी शादी की ढोलक बजने लगी और मैं विदा होकर बाबुल के घर से दीपक के घर आ गई। शादी के बाद अंदाज़ा हुआ कि खामखा मुझे दीपक से चिढ़ थी। वो वैसा भी बुरा नहीं था। उसने मुझे इज्जत दी, प्यार दिया, तो मेरे दिल में भी उसकी चाहत और इज्जत पैदा हो गई। दीपक और ससुराल वाले मेरा बहुत ख्याल रखा करते थे। मैं अपने घर में खुश और सुकून से थी कि एक रोज़ अचानक एक खत मिला जो मेरे पति ने वसूल किया। उस खत में मेरे बारे में कुछ गलत बातें लिखी गई थी। मेरे पति ने खत के बारे में मुझसे शक के लहजे में जानना चाहा और पूछा कि राहुल कौन है, क्या तुम उसको जानती हो? मैं इनकार नहीं कर सकी। बताया कि राहुल को मैंने अपना मुंह बोला भाई बनाया हुआ था, मगर वह अच्छा लड़का नहीं निकला तो मैंने उससे वास्ता मतलब ख़त्म कर लिया। वह बूझ कर रह गए। खैर, उन्होंने मुझे माफ़ कर दिया और कहा कि आइंदा किसी को भाई मत बनाना। मैंने शुक्र किया कि दीपक ने मेरे सच बोलने की वजह से मुझे माफ़ कर दिया। अगर वह शक में पड़ जाते तो मैं क्या करती। उस वाक़ये के थोड़े दिनों बाद एक रोज़ मैं दीपक के साथ मायके में थी। मम्मी ने हमको खाने पर बुलाया हुआ था कि अमित की बहन आई और मेरी बहन से कहा कि अमित ने कुछ खा लिया है, क्योंकि मम्मी ने उसकी शादी किसी और से करना चाहा, मगर उसने तुम्हारी बहन शालू की खातिर शादी ना करने की कसम खाई थी। जब माँ ने ज़बरदस्ती मंगनी कर दी तो भाई ने जहरीली गोलियां खा ली। उनको अस्पताल लेकर गए हैं, दुआ करो कि वह ठीक हो जाए। यह सुनकर मैं परेशान हो गई। दीपक अमित की बहन की बातें सुन चुके थे, हालांकि वह साथ वाले कमरे में मेरी बहन को यह सब बताकर गई थी। बस उन्होंने मुझसे पूछा कि यह अमित कौन है जो तुमसे शादी करना चाहता था और जिसने जहरीली गोलियां खा ली है। मैंने कहा, चिराग भाई का दोस्त और उनका क्लास फेलो है। तुम्हारा उससे क्या संबंध था? मेरा तो वह भाई बना हुआ था। यह कैसे मुमकिन है कि इतने लड़के तुम्हारे मुंह बोले भाई हैं और फिर भी उसने तुम्हारी खातिर जहर क्यों खा लिया? आखिर बात क्या है? मुझे तो लगता है कि ज़रूर दाल में कुछ काला है। भगवान की कसम, उसको भी मैंने भाई बनाया हुआ था, लेकिन मुझे खबर ना थी कि उसके दिल में मेरे बारे में क्या जज्बात है। बकवास मत करो, क्या तुम अकल की अंधी हो या फिर मैं ही बेवकूफ़ हूँ?
एक लड़की एक बार ही किसी को अपना भाई बना सकती है, बार बार नहीं। तुम मुझको पागल समझती हो क्या? दीपक ने मुझको बुरी तरह झटका कि मैं अपना सा मुंह लेकर रह गई। मुझसे एक शब्द भी ना बोला गया और मैं रोने लगी। मामला खासा गंभीर हो गया था। एक तरफ अमित के अस्पताल पहुंच जाने का मलाल, दूसरी तरफ दीपक को संभालना मुश्किल हो रहा था, जिसके दिल में शक घर कर चुका था। वह परेशान थे कि आखिर मैंने किस किस को भाई बनाया हुआ था, जो अब उनके लिए परेशानियां पैदा कर रहे थे। उनके दिल में शक घर कर चुका था। मैंने लाख कस्में खाई, मगर उनके शक को ना मिटा सकी। उन्होंने मुझे मायके छोड़ा और खुद अपने घर चले गए और फिर कभी नहीं लौटे, ताकि मैं अपनी सफाई में कुछ कह दी और ना ही मुझे तलाक दिया और अपने घर में भी नहीं बसाया। मगर आज भी मैं उनका इंतज़ार कर रही हूँ। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको कहानी कैसे लगी और अगर कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को प्लीज़ subscribe कीजिएगा।